मधुमेह, Diabetes एक ऐसी बीमारी जो अंदर ही अंदर शरीर को खोखला बना देती है। ना केवल वजन गिरना प्रारंभ हो जाता है, बल्कि शरीर और दिमाग उनकी ताकत को भी ये धीरे धीरे खत्म कर देती है। साथ ही साथ मधुमेह के रोगी खराब पाचन तंत्र से भी जूझते हैं। खासतौर पर कब्ज की समस्या, पेट में गैस अधिक बनना और अपच की समस्या उन्हें बनी ही रहती है। इसके अलावा नींद भी अच्छे से नहीं आ पाती, कमजोरी इतनी अधिक आ जाती है कि कोई भी काम अच्छे से वो कर ही नहीं पाते। सर में दर्द, चक्कर, जोड़ों में दर्द, खासतौर पर आदमियों में उनकी पौरुष क्षमता को ये बीमारी समाप्त ही कर देती है। तो आज हम कुछ ऐसे घरेलू योगों के बारे में बात करने वाले हैं जो हमें मधुमेह के इन दुष्प्रभावों से बहुत हद तक बचाने का कार्य करते हैं। इसके बारे में बताने से पहले आपको दो बातें अवश्य समझ लेनी चाहिए। पहला, ये शुगर को कंट्रोल करने के योग नहीं है, बल्कि शुगर के चलते आई कमजोरी, उनसे उत्पन्न समस्याओं को दूर करने के योग हैं। दूसरा, शुगर आपको हर हाल में कंट्रोल करनी होगी, वरना कितनी भी आप ताकत की दवा ले लीजिए सब बेकार है, आपको जीवन में कभी लाभ प्राप्त हो ही नहीं सकता अगर आपकी शुगर कंट्रोल नहीं है। और हाँ, इन घरेलू नुस्खों का एक और लाभ है, ये आपके शरीर में वो ताकत पैदा करेंगे जिससे आपका शरीर खुद से प्राकृतिक तरीके से ब्लड शुगर लेवल को ज़्यादा बेहतर तरीके से मैनेज कर पाए, कंट्रोल कर पाए। इतना आप समझ गए तो चलिए अब नुस्खों के बारे में बात कर लेते हैं। पहला नुस्खा है कीकर का गोंद, जिसे बबूल गोंद के भी नाम से जाना जाता है। लगभग तीन से चार ग्राम की मात्रा में सुबह नाश्ते के समय गर्म पानी या गर्म दूध के साथ इसका लगातार प्रयोग मधुमेह के रोगियों के लिए बहुत अधिक लाभदायक रहता है, उनकी कमजोरी को दूर करता है, साथ ही साथ शारीरिक बल और ऊर्जा में वृद्धि करता है। दूसरा प्रयोग है नीम चढ़ी गिलोय। हालांकि आप साधारण गिलोय का भी प्रयोग कर सकते हैं, उसके काढ़े का प्रयोग कर सकते हैं, पर नीम चढ़ी गिलोय का प्रयोग विशेष लाभदायी रहता है। यहाँ तक कि Diabetes की प्रारंभिक अवस्था में नीम चढ़ी गिलोय का अकेले प्रयोग Diabetes की प्रारंभिक अवस्था को वापस मतलब रिवर्स करने की अपने अंदर संपूर्ण क्षमता रखता है। और तीसरा है बेलपत्र का रोजाना प्रयोग मधुमेह के रोगियों के लिए, खासतौर पर ऐसे मधुमेह के रोगी जिन्हें कब्ज की शिकायत बनी रहती है, उनके लिए बहुत ही अधिक लाभदायक है। प्रारंभ में दो से चार पत्तों से आप प्रारंभ कर सकते हैं, धीरे धीरे मात्रा को पाँच से सात पत्तों तक पहुंचाया जा सकता है। इसके अलावा दिन में एक बार कभी भी एक इलायची, छोटी इलायची के दानों को पान के पत्ते के ऊपर रखकर चबा चबा कर खाने से मधुमेह जनित कमजोरी, खासतौर पर पुरुषों में मधुमेह जनित कमजोरी में बहुत अच्छी लाभ की प्राप्ति होती है। पर ध्यान रखें, पान के पत्ते के आगे और पीछे वाले भाग को जरूर काट दें। जहां तक बात है आयुर्वेदिक औषधियों की, तो बंग भस्म, चंद्र प्रभावटी, त्रिवंग भस्म, नाग भस्म और बसंत कुसुमाकर रस जैसी बहुत सारी ऐसी औषधियां हैं जो आप किसी अच्छे आयुर्वेदिक चिकित्सक के निर्देशानुसार अगर प्रयोग करते हैं तो मधुमेह जनित कमजोरी बहुत ही जल्द दूर होती हुई दिखाई देगी। Diabetes के ऊपर मैं और भी बहुत सारी हेल्पफुल जानकारी आप सभी के लिए ऐसे ही लेकर आता रहूँगा, तो अगर अभी तक आपने चैनल को फॉलो नहीं किया, फॉलो कर लीजिए।